Welcome students. Last video में अपन ने एलिमेंट ऑफ कॉस्ट के मटेरियल देखा था, लेबर की परिभाषा देखी थी। आज देखेंगे एक्सपेंसेस में इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस। इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस ऐसे वे होते हैं जो किसी विशेष कार्य या उपकार्य या प्रक्रिया या उत्पादन से संबंधित न होकर फैक्ट्री के समस्त उत्पादन अनेक कार्यों से संबंधित होते हैं, तो ऐसे वे अप्रत्यक्ष व्यय कहलाते हैं या ओवरहेड कहलाते हैं, या फिर आप इसको ये बोल दो इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहलाते हैं। यानी उस उत्पादन कार्य, उपकार्य या विशेष कार्य से संबंधित न होकर समस्त कार्य से संबंधित हैं। फॉर एग्जाम्पल, एक फैक्ट्री है जिसमें शर्ट्स बनती हैं, अलग आइटम पे बनते हैं, सारे कपड़े बनते हैं अलग अलग, लेकिन ऐसे वे हो गए जो स्पेशल पर्टिकुलर इससे संबंधित नहीं होकर इन सभी यूनिट से संबंधित होते हैं। ये कार्य इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में आते हैं, जिनको ओवरहेड के नाम से यानी ऊपरी व्यय के नाम से भी जाना जाता है, जिसको अप्रत्यक्ष सामग्री, अप्रत्यक्ष श्रम और अप्रत्यक्ष व्यय होंगे, वह ऊपरी व्यय होंगे और इसको ही अप्रत्यक्ष एक्सपेंसेस कहलाते हैं, यानी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस कहते हैं। अब सबसे पहले उसमें बात करेंगे फैक्ट्री ओवरहेड। किसी वस्तु के निर्माण के संबंध में कारखाने के अंतर्गत प्रयुक्त अप्रत्यक्ष सामग्री की लागत, कारखाने में प्रयुक्त हुई अप्रत्यक्ष मजदूरी, अन्य अप्रत्यक्ष व्यय के योग को कारखाना ऊपरी व्यय कहला कहलाया कहा जाता है। अर्थात एक फैक्ट्री में अप्रत्यक्ष सामग्री, अप्रत्यक्ष मजदूरी और अप्रत्यक्ष व्यय के योग को फैक्ट्री, यानी कि फैक्ट्री अलग होती है, ऑफिस अलग होता है और प्रोडक्शन डिपार्टमेंट अलग होता है। तो जो फैक्ट्री के अंतर्गत अप्रत्यक्ष सामग्री है, मजदूरी है, वे हैं, उनको कारखाना ऊपरी यानी फैक्ट्री ओवरहेड कहलाते हैं। फॉर एग्जांपल, कारखाने का किराया, यानी जो कारखाना लगा है उसका रेंट हो गया, मशीन में कार्य रखने के लिए आवश्यक तेल हो गए, मशीनों की सफाई के लिए प्रयोग करने वाला कपड़ा हो गया, उत्पादन में प्रयुक्त कम मूल्य की सामग्री जैसे कीले होगी, सीरे होगी, लेही, ग्रीस, धागा आदि। और कारखाने में मैनेजर, निरीक्षण, चौकीदार, फोरमैन का वेतन, प्लांट एंड मशीन का हार्स यानी डेप्रिसिएशन, प्रकाश यानी पावर एंड शक्ति वे और नक्शा कार्यालय में वे, यानी ये संबंधित समस्त व्यय को अपन फैक्ट्री कॉस्ट या फैक्ट्री ओवरहेड के नाम से जाने जाते हैं और फैक्ट्री कॉस्ट ओवरहेड में ऐड होगा जब अपन टोटल कॉस्ट निकालेंगे। उसके बाद बात करेंगे कार्यालय प्रशासन व्यय, यानी एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट से संबंधित अगर कार्यालय में जितने भी व्यय, जैसे फैक्ट्री में जितने भी व्यय होते हैं फैक्ट्री ओवरहेड कहलाते हैं, कार्यालय या प्रशासन में जितने भी व्यय होते हैं, खर्चे होते हैं, उनको कार्यालय या प्रशासन व्यय कहलाते हैं। जैसे कार्यालय और प्रशासन में उपव्यय के अंदर ऐसे व्यय को शामिल किया जाता है जो कार्यालय में संचालित संस्था के प्रकाशन, प्रशासन, प्रबंध के लिए किए जाते हैं।
उदाहरण के लिए भवन का किराया। अब ये कौन से भवन का किराया है? ऑफिस के भवन का, यानी कार्यालय के भवन का। और यहाँ पर जो किराया होगा वो कारखाने का किराया होगा। कार का भवन का किराया, बीमा, कार्यालय का बिजली, पानी के व्यय, टेलीफोन, कार्यालय की स्टेशनरी, डाक व्यय, कार्यालय के प्रबंधक यानी मैनेजरों का किराया, मैनेजरों की सैलरी, संचालक, लिपिक, अन्य कर्मचारियों का वेतन, भवन, फर्नीचर, हर्ष, कानूनी व्यय और व्यापारिक चंदे, अन्य व्यय। इन संबंधित सभी व्ययों को अपन किसमें माना जाता है? कार्यालय या प्रशासन, जिसको ऑफिस या एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड के रूप में जाना जाता है। और थर्ड का ओवरहेड अप्रत्यक्ष व्यय हुआ वो है सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड, जिसको अपन विक्रय एवं वितरण उपरिव्यय के नाम से जाने जाते हैं। जो वे जो जो वे उत्पादन वस्तु सामान्य बिक्री मांग बढ़ाने या वस्तु का बाजार विस्तृत करने के लिए किए जाते हैं, यानी ऐसे वे होते हैं जो वस्तु की बिक्री बढ़ाने के लिए किए जाते हैं और वस्तु में उस वस्तु की डिमांड अधिक से अधिक हो, अधिक से अधिक वस्तु को बेच सके, ऐसे वे करने के लिए अपन सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन वे किए जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल, बिक्री विभाग में प्रयुक्त स्टेशनरी, मूल्य सूची, नमूनों पर होने वाला व्यय, विक्रय प्रतिनिधि यानी एजेंट, सेलिंग एजेंट जिसको अपन कहा जाता है, विक्रय प्रबंधक यानी सेल्स मैनेजर, अन्य कर्मचारियों का वेतन, विज्ञापन व्यय। दूसरी ओर ऐसे व्यय जिनका निर्मित वस्तुओं का ग्राहकों तक पहुंचाने के संबंध में किए जाते हैं वो वितरण व्यय कहलाते हैं यानी डिस्ट्रीब्यूशन व्यय कहलाते हैं। ऐसे वितरण विभाग के कर्मचारियों का वेतन, पैकिंग, गोदाम का किराया, सुपर्दगी देने की गाड़ियाँ, मरम्मत आदि के व्यय कौन से कहते हैं? डिस्ट्रीब्यूशन व्यय। यानी कि सेलिंग एक्सपेंडिचर अलग हो गया, से ओवरहेड और डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड अलग हो गया, लेकिन अपन वे की दृष्टि से, लेखे अकाउंट्स की दृष्टि से अपन दोनों को एक साथ भी लिख सकते हैं, सेलिंग एंड डिस्ट्रीब्यूशन। अगर अलग अलग लिखेंगे तो पहले आएगा आपका सेलिंग एक्सपेंसेस और उसके बाद आएगा डिस्ट्रीब्यूशन ओवरहेड। तो आप सबसे पहले क्या करें, ज्ञात करेंगे, आपने क्या देखा, पहले मटेरियल देखेंगे, फिर लेबर देखेंगे, फिर एक्सपेंसेस देखेंगे। मटेरियल में डायरेक्ट होगा, इनडायरेक्ट होगा, लेबर में भी डायरेक्ट होगा, इनडायरेक्ट होगा, ऐसे एक्सपेंसेस में भी डायरेक्ट होगा, इनडायरेक्ट होगा। फिर इनडायरेक्ट जितने भी वे हैं, मटेरियल, लेबर और अंदर एक्सपेंसेस से संबंधित, उनमें उन सभी वे को ऊपरी व्यय के नाम से जाना जाता है, ओवरहेड के नाम से, जिसमें फैक्ट्री ओवरहेड और ऑफिस ओवरहेड और सेलिंग डिपार्टमेंट से संबंधित एक्सपेंसेज होंगे। इन सभी को जोड़ करने के बाद, योग करने के बाद जो कॉस्ट आएगी आपकी, जो टोटल कॉस्ट आएगी। अब इनमें जो कॉस्ट अकाउंट रख रखते हैं अपन, कॉस्ट अकाउंट्स के फाइनेंशियल अकाउंटिंग में तो अपन trading P and balance sheet बनाते हैं, अंतिम खाते बनाते हैं। इसमें क्या होता है, कॉस्ट शीट बनाते हैं या प्रोडक्शन डिपार्टमेंट बनाते हैं, प्रोडक्शन अकाउंट्स बनाते हैं। अब उनमें कौन कौन सी मद को आप शामिल नहीं करोगे, तो वित्त से संबंधित यानी फाइनेंशियल आइटम जो होंगे वो कॉस्टिंग के अंतर्गत यानी कॉस्ट शीट के अंतर्गत शामिल नहीं करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे अर्थदंड, जुर्माना, हर्जाना, आयकर यानी इनकम टैक्स, संपत्ति कर, असेट्स कर, लोन पर ब्याज, नगद बट्टा, प्राप्त किराया, कर्मचारी को क्षतिपूर्ति, बैंक जमा विनियोग, डिविडेंड्स, हस्तांतरण फीस विनियोग, इन ये सभी अगर एक्सपेंडिचर हो रहे हैं तो अपन को शीट में अलाउ नहीं करेंगे, यानी एंट्री नहीं करेंगे, इंदराज नहीं करेंगे। लाभ नियोजन से संबंधित मद जैसे आयकर, संपत्ति कर, कोषों पर हस्तांतरित राशि, चुकाया गया लाभांश, अभिगोपन कमीशन, अंशों, ऋण पत्र, यानी फाइनेंशियल संबंधित कॉरपोरेट से संबंधित हैं, कंपनी से संबंधित जो खर्चे होते हैं अपन, वो भी अपन इसमें शामिल नहीं करेंगे। असामान्य मद नॉर्मल आइटम्स, असाधारण हानियाँ जैसे सामग्री, अन्य व्यवसायिक संपत्ति की आग, चोरी, बाढ़, भूकंप, उपद्रव, अन्य प्राकृतिक दुर्घटनाओं से होने वाली हानि को भी अपन इसमें शामिल नहीं करेंगे। यानी कि आपके पास कोई प्रोडक्शन फैक्ट्री है और उसमें आप किसी वस्तु का उत्पादन कर रहे हो और इन संबंध इनसे संबंधित कोई हानि हो जाती है, चोरी से हानि हो जाती है, बाढ़ से, भूकंप से, यानी प्राकृतिक आपदाओं से हानि हो जाती है, तो फाइनेंशियल अकाउंटिंग में तो अपन उसका लेखा रखते थे, इसमें अपन इसको लेखा नहीं रखेंगे और रखेंगे तो नोट लगा के रखेंगे जो कि कॉस्ट के अंतर्गत जो नियम दे रखे हैं उसके अनुसार रखेंगे। अब अपन बात करेंगे कि इसमें उपरोक्त वर्णित तत्वों के आधार पर कुल लागत। अब आपने देखा मटेरियल देखा, लेबर देखा और एक्सपेंसेस देखा, इसमें direct indirect direct indirect direct indirect तीनों में देखे। इनडायरेक्ट को अपन ओवरहेड के नाम से जाना जाता है। तो जब ये सारी चीज़ें आपके पास आ जाएगी तो आप क्या करोगे, कॉस्ट ज्ञात करोगे, यानी कि लागत ज्ञात करेंगे। यानी किसी भी फैक्ट्री में किसी भी वस्तु का उत्पादन हुआ तो उस वस्तु के उत्पादन से संबंधित पूरी की पूरी लागत ज्ञात करेंगे। फैक्ट्री में कितना खर्चा हुआ, ऑफिस में कितना हुआ, उसको बेचने में कितना खर्चा हुआ और प्रॉफिट कितना हुआ। तो सबसे पहले आपको प्राइम कॉस्ट ज्ञात करनी है, ये आपको स्पेशल है। उसके बाद फैक्ट्री कॉस्ट ज्ञात करनी है, उसके बाद ऑफिस और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन ज्ञात करनी है, तो आपके पास टोटल कॉस्ट ज्ञात हो जाएगी और सेलिंग प्राइस आपको ज्ञात हो जाएगी। यानी किसी वस्तु की दस रुपये में कोई वस्तु उत्पादन होती है, दस रुपये कहाँ से प्राप्त हुई, कहाँ कहाँ की लागत आई, वो अपन इसमें ज्ञात करेंगे। तो प्राइम कॉस्ट कैसे निकाला जाता है, प्राइम कॉस्ट मूल लागत को कहते हैं, प्राइम कॉस्ट को हिंदी में मूल लागत कहते हैं। इसमें डायरेक्ट कॉस्ट जिसको फर्स्ट कॉस्ट, सम लागत कॉस्ट भी कहा जाता है। मूल लागत ज्ञात करने के उद्देश्य से उत्पादित वस्तु की कुल लागत को प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष लागतों में बांटना और समस्त व्ययों को मूल लागत कहलाती है। यानी समस्त प्रत्यक्ष व्यय, प्रत्यक्ष व्यय में कौन कौन से आएंगे? मटेरियल, लेबर और अदर एक्सपेंसेस, जो कि डायरेक्ट वाले होंगे, जिसमें प्रत्यक्ष सामग्री, प्रत्यक्ष श्रम और अप्रत्यक्ष व्ययों को जोड़कर आती हैं। यानी कि जो प्राइम कॉस्ट आएगी direct material, direct labour, direct expenses. उसके बाद फैक्ट्री कॉस्ट कहाँ से ज्ञात होगी? फैक्ट्री कॉस्ट, फैक्ट्री ओवरहेड को अपन क्या करेंगे, फैक्ट्री ओवर या वर्क्स ओवरहेड को प्राइम कॉस्ट में ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, फैक्ट्री कॉस्ट आ जाएगा। उसके बाद फैक्ट्री कॉस्ट आता है, फैक्ट्री कॉस्ट के बाद आप ऑफिस ओवरहेड को किसमें ज्ञात ऐड करोगे, फैक्ट्री कॉस्ट में, तो क्या आ जाएगा आपका ऑफिस कॉस्ट आ जाएगी, यानी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन आ जाएगा। और कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन में आप सेलिंग और डिस्ट्रीब्यूशन से संबंधित ऐड करेंगे तो क्या आ जाएगी आपकी टोटल कॉस्ट आ जाएगी। टोटल कॉस्ट में अगर प्रॉफिट या जोड़ेंगे तो क्या आ जाएगी, सेलिंग प्राइस आ जाएगी। तो आप टोटल कॉस्ट किस प्रकार निकालेंगे, पहले प्राइम कॉस्ट निकालेंगे, फिर फैक्ट्री कॉस्ट निकालेंगे, फिर कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन निकालेंगे, फिर टोटल कॉस्ट निकालेंगे और सेलिंग प्राइस निकालेंगे। तो इस वीडियो में इतने, अगले वीडियो में अपन टोटल कॉस्ट ज्ञात करेंगे और कॉस्ट शीट का नमूना भी देखेंगे। Thank you.